Welcome friend, Yukti IAS की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं amar arvind आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज 3 अगस्त है, तो 3 अगस्त के current affairs MCQ के रूप में कौन-कौन से प्रश्न आप लोगों को आने वाले जो भी एग्ज़ाम है उसमें देखने को मिल सकता है, उस पर आज हम लोग विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। यह वीडियो 25 से 30 मिनट का होगा, तो आप लोग बने रहिए अंत तक। और बहुत से महत्वपूर्ण टॉपिक पर प्रश्न MCQ के रूप में शामिल किया गया है, उसे ज़रूर देखिए। आगे बढ़ने से पहले आप लोग Yukti IAS प्लेटफॉर्म को ज़रूर जुड़िए। उससे जुड़ने का बहुत सा माध्यम है, जैसे गूगल प्ले स्टोर है, वेबसाइट है, साथ ही साथ यूट्यूब चैनल है, तो आप लोग कहीं भी जाकर ज्वाइन हो सकते हैं। यूट्यूब चैनल पर सबसे पहले आप लोग तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाइएगा साथ, ताकि आप लोग सारा नोटिफिकेशन आपको मिले और जो भी जो भी आप लोगों को सुविधा दी जा रही है उसका लाभ मिल सके। ऐप डाउनलोड करते हैं तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर जैसे ही Yukti IAS का आते हैं तो आप लोग को यहाँ पर टेस्ट अवेलेबल होगा हिंदी और इंग्लिश मीडियम में सभी एग्जाम के लिए, यूपीएससी, स्टेट पीसीएस, पीटी प्लस मेंस प्लस जितने भी गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उसके लिए भी आप लोगों को यहाँ पर टेस्ट अवेलेबल है। जैसे SSC, banking, railway, UP, Bihar, SI, FCI, DRDO, air force, जितने भी एग्ज़ाम होते हैं गवर्नमेंट एग्ज़ाम, उसके सारे टेस्ट अवेलेबल हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में। तो आप लोग ज़रूर वेबसाइट को विजिट कीजिए W W dot Yukti I S dot in या गूगल प्ले स्टोर से Yukti IAS का ऐप डाउनलोड करके सारे सारी सुविधाएं ले सकते हैं, जिसमें आप लोग देख सकते हैं। साथ ही इस बार कोड को ज़रूर स्कैन कीजिएगा, हमारा टेलीग्राम चैनल से आप डायरेक्ट लिंक हो जाइएगा और वहाँ पर डेली क्विज चलता है, तो जो भी एग्ज़ाम है उससे रिलेटेड तो आप इम्पोर्टेंट क्विज़ में आप लोग शामिल हो सकते हैं। बहुत से आप लोगों को मटेरियल वहाँ प्रोवाइड किया जाता है। कोई भी क्यूरी हो तो दिए गए ईमेल से आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं, साथ ही साथ दिए गए नंबर पर भी आप लोग कांटेक्ट कर कर सारे लाभ ले सकते हैं। हमारा टैगलाइन है अभी नहीं तो कभी नहीं, अपना मोबाइल अपना कोचिंग। तो ज़रूर हमारे अपने मोबाइल को कोचिंग बनाइए। साथ ही देखिए बहुत से प्रोग्राम चल रहे हैं जिसमें आप लोगों को लूसेंट MCQ सीरीज चल रहा है, तो इसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें हिंदी इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट के लिए 600 से अधिक प्रश्नों को शामिल किया गया है। साथ ही साथ फाइनल स्ट्राइक के स्ट्राइक के रूप में एक ईयर प्रोग्राम किया गया, जिसमें 10,000 MCQ महत्वपूर्ण MCQ topic wise subject wise को कवर किया गया, जिसका मात्र फी 1100 रखा गया है। आप लोग दोनों एस्पिरेंट के लिए तो इसे ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ इसके साथ ही आप लोगों को साइंस MCQ भी चल रहा है मात्र दो दो टू टू नाइन पर, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। साइंस का अलग MCQ है, लगभग वहाँ 3000 के MCQ आप, आप, आप लोग को देखने को मिलेगा, तो आप लोग ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए आज का MCQ हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न, कोशिश करूंगा जल्द से जल्द इसे कवरअप करने के लिए, पर जो महत्वपूर्ण है उसे ज़रूर विस्तृत रूप से हम लोग चर्चा करते चलेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। आप लोग ऑप्शन देखते हैं तो उसका कमेंट बॉक्स में आप लोग आंसर दे सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तो एक्टिव मोड में काम कीजिएगा तो ज़्यादा बेहतर रूप से रिजल्ट परिणाम देखने को मिल सकता है। एक्सरसाइज जो विनवैक्स है 2022 द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास निम्नलिखित में से किन दो देशों के मध्य बीच हुआ है? एक्सरसाइज विनवैक्स 2020 बैटरियल मटेरियल जो एक्सरसाइज है held between which of the following countries, the countries किनके किनके बीच हुआ? तो भारत इंडोनेशिया पहला ऑप्शन है, ऑप्शन बी इंडोनेशिया और वियतनाम, ऑप्शन सी भारत और दक्षिण अफ्रीका, और ऑप्शन डी भारत और वियतनाम। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर आप लोगों को भारत और वियतनाम होगा। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन डी होगा। तो इस प्रकार के जितने भी एक्सरसाइज होते हैं हमारे पड़ोसी देश के, अमेरिका, रसिया, जापान, इन सब देशों के साथ भी होता है। तो उन जितने भी आप लोगों को एक्सरसाइज नज़र आए उससे प्रश्न आप लोगों को ज़रूर एग्जाम में देखने को मिलता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चलिए इसे एक्स पार्ट पर एक्सप्लेनेशन के संदर्भ में हम लोग देख सकते हैं। देखिए एक्स विनवैक्स, आप लोग को एक्सरसाइज विनवैक्स में दोनों देशों के जो साझा सेनाएं थी उनका तस्वीर आप लोग देख सकते हैं। साथ ही वियतनाम कहाँ है यह भी आप लोगों को देखना चाहिए। आप लोगों को जो हमारा जो पड़ोसी देश है उसके बगल आप लोगों का ये दक्षिण पूर्व एशिया का एक देश, इसमें हम लोग महत्वपूर्ण साझेदार देश के रूप में वियतनाम है। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, इससे रिलेटेड आप लोगों को कुछ चीज़ें याद रखनी है। तृतीय संस्करण है यह, 1 अगस्त और 2 अगस्त को आयोजित किया गया, जो कि भारत वियतनाम के बीच द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास था। तो यह कल समाप्त हो गया, उससे संबंधित संस्करण है। तो यह न्यूज़ में आप लोगों को देखने को मिल सकता है, एग्जाम हॉल में देखने को मिल सकता है। यह अभ्यास का आयोजन, इस अभ्यास का आयोजन चंडी मंदिर में किया गया, तो ये भी प्रश्न आपसे पूछ सकता है। नेक्स्ट है एक्स विनवेक्स 2022 का थीम क्या है? शांति अभियानों के लिए संयुक्त राष्ट्र दल के तहत एक, एक इंजीनियरिंग कंपनी और एक मेडिकल टीम का रोजगार और तैनाती, यह इम्पोर्टेंट आपको थीम है। Employment and develop, development of the engineering company and medical team under United Nation countries for the picking of peace keeping operations. इसके लिए आप लोगों को यह प्रश्न आप लोगों को थीम के रूप में भी पूछ सकता है, तो थीम भी याद रखिएगा, यह आप लोगों को देखने को मिल सकता है। गत वर्ष 2019 में, लास्ट 2019 में हुआ, तो आप लोगों को प्रश्न पूछ सकता है। वियतनाम और भारत के बीच होने वाले विनवैक्स सैन्य अभ्यास का पूर्व चरण कब हुआ था? ऑप्शन दे सकता है 2019, 2020, 2021। आपको ऑप्शन भी क्लिक करना होगा, ध्यान रखिएगा। इससे पहले 2019 में हुआ था, क्योंकि 20 और 21 कोविड का दौर रहा था तो यहाँ पर कुछ हुआ नहीं इस दौर में, तो इसलिए महत्वपूर्ण है। वियतनाम भारत की ईस्ट एक्ट ईस्ट पॉलिसी नीति के साथ साथ इंडो पैसिफिक के विजन का एक महत्वपूर्ण भागीदार है। तो महत्वपूर्ण देश है वियतनाम। तो इससे जब भी कुछ न्यूज़ अपडेट होगा तो आप लोग को प्रश्न में देखने को मिल जाएगा, तो ज़रूर देखिए हमारा विजिट। ये सब प्रश्न जो भी आएगा आप लोगों को कवर कर लेना है। ये हमारा वेबसाइट है, ज़रूर विजिट कीजिए। टेलीग्राम चैनल है, दिए गए नंबर से भी कांटेक्ट कर सकते हैं। लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं दूसरे नंबर प्रश्न पर। दूसरा नंबर प्रश्न क्या है, प्रश्न आप लोग देखिए और इसका आंसर जरूर देने का प्रयास कीजिए। निम्नलिखित में से किस देश के देश ने विश्व का सबसे टिकाऊ हाइड्रोजन ईंधन सेल विकसित किया है? यह माइंड स्टोन का काम करेगा हाइड्रोजन ईंधन के संदर्भ में। तो किस देश ने किया है? Develop by world most durable hydrogen fuel cell. तो भारत, हांगकांग, चीन, जापान। तो सही उत्तर इसका क्या होगा? ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। ऑप्शन बी हांगकांग ने ऐसा किया है। तो इससे संबंधित आप लोग को प्रश्न देखने को मिल सकता है क्या? एक्सप्लेनेशन में बहुत से और भी चीज़ें देखने को मिल सकती है। जैसे हांगकांग विज्ञान और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने विश्व का सबसे टिकाऊ हाइड्रोजन ईंधन सेल विकसित किया है। यह ईंधन हाइड्रोजन जो यह जो हाइड्रोजन ईंधन होगा अधिक लागत प्रभावी और कार्बन तटस्थ विश्व के स्थापित करने हरित योजना के व्यापक अनुप्रयोग के लिए जो विश्व कार्बन तटस्थ की नीति अपनाने का प्रयास कर रहा सभी देशों का नीति है कि कार्बन उत्सर्जन को कम कर, करने का कोई देश 30 तक किया है, कोई लक्ष्य 40 किया है, कोई 50 किया है, कोई 70 किया है, कोई 60 वर्ष 2060 तक किया है अपने कार्बन न्यूट्रल होने का। तो इससे देखिए प्रश्न यह बहुत ही व्यापक बदलाव लेकर आएगा। साथ ही स्वच्छ ईंधन सेल स्वच्छ ऊर्जा विकल्प है, क्योंकि हाइड्रोजन ऑक्सीजन को बिजली में परिवर्तित करके कुशलतापूर्वक बिजली उत्पन्न किया जाता है। इस प्रक्रिया में शून्य कार्बन डाइऑक्साइड पार्टिकुल पार्टिकुलेट मैटर्स और अन्य प्रदूषक उत्सर्जित होते हैं। सबसे स्वच्छ ऊर्जा हाइड्रोजन को माना जाता है, इसलिए इस इस क्षेत्र में व्यापक सुधार किए जा रहे हैं। देखिए हाइड्रोजन सेल के जो जब आ जाएगा टिकाऊ हाइड्रोजन सेल, तो देखिए इस प्रकार का एक प्रयोग किया जाता है ईंधनों के रूप में, गाड़ी में एक सिलेंडर के रूप में ऐसे गाड़ी चलती है। और भी बहुत से आयाम है, इसके व्यापक आयाम है, अभी अंडर प्रोसेस है, तो बहुत से चीज़ों को अभी आना बाकी है, तो आगे हम लोग और भी देखेंगे इससे रिलेटेड न्यूज़।
चैनल को जरूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए यूट्यूब चैनल को, ताकि और भी इम्प्रूवमेंट के साथ हम लोग आगे आ सके। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, तीसरा नंबर प्रश्न है, आप लोग आंसर देने का प्रयास कीजिए। भारत में किसके नेतृत्व में मंकी पॉक्स की स्थिति की निगरानी के लिए एक टास्क फोर्स का गठन किया गया? Under whose leadership in the task force has been continued monitor of the situation of the monkey pox in India. तो इसके संदर्भ में कौन है, मंकी टास्क फोर्स का गठन किसके नेतृत्व में किया गया, किनके नेतृत्व में? तो ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है doctor V K Paul, doctor V K Paul, option B doctor Suresh Rana, option D doctor Ishwar Rohini और ऑप्शन डी एस एस सोमनाथ। तो कौन सा उत्तर होगा सही उत्तर? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए होगा, ऑप्शन ए वी के पाल के द्वारा किया गया, इनके नेतृत्व में ही किया गया है। तो इससे रिलेटेड आप लोगों को इस बार प्रश्न जरूर देखने को मिलेगा। जब भी इस प्रकार के महामारी आता है, वायरस आता है, उससे रिलेटेड प्रश्न एग्जाम में देखने को मिलता है। तो भारत सरकार ने देश के मंकी पॉक्स की स्थिति की निगरानी के लिए टास्क फोर्स का गठन किया। इसका नेतृत्व डॉक्टर वी के पाल के द्वारा किया जाए, जबकि अन्य सदस्यों में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के सचिव और फार्मा और बायोटेक के सदस्य भी शामिल होंगे। तो यह महत्वपूर्ण टास्क फोर्स होगा जो निगरानी रखेगा। इसका गठन कब हुआ? मंकी पॉक्स से संबंधित पहली मौत जो सूचना देने के बाद इस टास्क फोर्स का गठन किया गया है। तो केरल का एक व्यक्ति का जो यूएई से आया था उसका मृत्यु हो गया, तो इसके बाद इसका गठन किया गया। क्योंकि वायरस जो पिछले बार कोरोना वायरस ने जो तबाही मचाई भारत और विश्व में, सभी सरकार इससे सजग, इससे सतर्क रह रही है कि इस प्रकार के जब भी वायरस आते हैं, आएगा भविष्य में जिसका अटैक होगा, तुरंत सरकार एक्शन में काम लेगी। क्योंकि इसके लिए बहुत से बैकग्राउंड जो चीज़ें हैं अवसंरचना निर्माण हो चुका है, तो इस प्रकार के जब भी आएंगे आएगी वायरस की संभावना होता रहेगा तो सरकार काम कर सकेगी। नेक्स्ट है, टास्क फोर्स भारत में इस बीमारी के लिए नैदानिक सुविधाएं का विस्तार करेगा और टीकाकरण की खोज के संबंध में सरकार को मार्गदर्शन प्रदान करेगा। साथ में भारत में अब तक मंकी पॉक्स के चार मामले, हालांकि एक बढ़ गया, पाँच हो गया है, तो ध्यान रखिएगा तीन मामले पहले केरल के, एक दिल्ली के, तो इस प्रकार से आप लोगों को मामला बढ़ता जा रहा है, थोड़ा सा इस पर एक्टिव रहने का की ज़रूरत है। साथ में मंकी पॉक्स क्या है इसे भी देख लेते हैं। मंकी पॉक्स एक जूनोटिक बीमारी रोग है, अर्थात जानवरों से फैलने वाला रोग है, जो जानवर से बिहाफ होकर मानव में आता है, किसी न किसी तरह प्रभावित होकर। मंकी पॉक्स वायरस का कारण होता है। यह वायरस चेचक पैदा करने वाले विषाणुओं के लिए का एक परिवार है। यह पश्चिम और मध्य अफ्रीकी जैसे देशों का स्थानिक है, अर्थात यह पश्चिमी और मध्य अफ्रीकी देशों से में पाया जाने वाला जूनोटिक रोग है, वायरस है, जो अब धीरे धीरे गैर स्थानिक यानी दूसरे देशों में भी फैल रहा है। इसे विश्व के लगभग छिहत्तर देशों में डब इसके मामले देखने को मिले हैं। हालांकि मामला कम है, प्रभावित संख्या अधिक है और डब्ल्यू एच ओ ने इससे संबंधित ये हेल्थ इमरजेंसी इमरजेंसी घोषित किया है। इससे रिलेटेड देखिए दैनिक जागरण न्यूज एनालिसिस होता है, वहाँ बहुत सा न्यूज़ कवर किया गया है। तो जो भी अभ्यर्थी दैनिक जागरण न्यूज़ एनालिसिस देखते हैं पेपर का, तो उस वो उनके लिए ये सब न्यूज़ जो Current Affairs है बहुत इजी होगा, क्योंकि इसके सारे डायग्राम वहाँ पहले ही बताए बताए जा चुके हैं। तो आप लोग ज़रूर देखिएगा। इस जब पीडीएफ आप लोगों को प्राप्त होगा, टेलीग्राम चैनल से आप लोग ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे ये पीडीएफ दिया जाता है। तो आप लोग वहाँ पर ये सब पिक्चर जब भी दिया एक्स्ट्रा न्यूज़ होता है उसे देख लीजिएगा, आप लोग कवर कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं चौथा नंबर प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। यह प्रश्न देखने को मिल सकता है एग्जाम में। जैसे चाबहार दिवस सम्मेलन जो पोर्ट है ईरान ईरान में, उससे रिलेटेड जो उपलब्धि है उसके लिए सम्मेलन बुलाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा देश शामिल नहीं हुआ है? तो चाबहार डे कॉन्फ्रेंस में कौन सा देश पार्टिसिपेट नहीं किया है, तो कौन सा है? ऑप्शन देख ले तो option A Afghanistan, option B Kazakhstan, option C Iran, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर आप लोग बता सकते हैं। इसका सही उत्तर ऑप्शन डी होगा, क्योंकि सभी देश ने इसमें भाग लिया और भी देश है जो इसमें भाग लेता है। तो इसके एक्सप्लेनेशन के रूप में हम लोग देखते हैं क्या है। चलिए एक्सप्लेनेशन में देखिए, सर्बानंद सोनोवाल जो केंद्रीय जहाज रा, रानी मंत्री हैं और श्रीपद नाइक शिपिंग राज्य मंत्री हैं द्वारा मुंबई में, ध्यान रखिए कहाँ हुआ यह सम्मेलन, मुंबई में चाबहार दिवस सम्मेलन का शुभारंभ किया गया या उद्घाटन किया गया। यह प्रश्न आपसे पूछ सकता है किस मंत्री के के नेतृत्व में यह किया गया, यह भी आप लोगों को याद रखना है। इस उद्घाटन समारोह में देखिए Kazakhstan, Iran, Tajikistan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Afghanistan के विभिन्न प्रतिनिधियों ने यहाँ भाग लिया है इस सम्मेलन में। तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, देशों का नाम पूछ सकता है, साथ ही में कितने देश है यह भी आप लोग से पूछ सकता है। तो यह महत्वपूर्ण होता है, इस सम्मेलन से संबंधित आप लोगों को यह प्रश्न देखने को मिल सकता है आने वाले जो भी एग्जाम होने वाले वनडे एग्जाम, सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में सब प्रश्न पूछे जा सकते हैं। देखिए ईरान है, चाबहार हमें अफगानिस्तान से जुड़ने के लिए इस पोर्ट का बहुत ही महत्वपूर्ण ज़रूरत है। साथ ही साथ मध्य एशिया में जाने के लिए, जैसे इन सब देशों में जाने के लिए इस पोर्ट का बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण स्थान रहता है, क्योंकि पाकिस्तान बार बार सीमा विवाद को लेकर, आतंकवाद को लेकर हमेशा किसी न किसी रूप से अड़चन रहता है। इसलिए हमारा जो इससे कनेक्टिविटी हमेशा बंद ही रहता है। उरी हमला के बाद अभी तक इसमें एक सर्जिकल स्ट्राइक के बाद, इसके बाद अभी तक इसमें आम रूप से जो यातायात के जो अंतर्राष्ट्रीय संबंध है स्थापित नहीं हो सका। तो मध्य एशिया में जाने के लिए एकमात्र रास्ता यही बच जाता है कि ईरान चाबहार होते हुए हम यहाँ मुंबई पोर्ट से पहले चाबहार में जाएंगे, यहाँ से फिर रोड कनेक्टिविटी अफगानिस्तान होते हुए मध्य एशिया तक जाएंगे। तो इसलिए यह इम्पोर्टेंट हो जाता है इंटरनेशनल रिलेशनशिप के संदर्भ में भी। तो इससे प्रश्न आपको ज़रूर होगा, देखने को मिलेगा। तो देखिए, भारत, ईरान और अफगानिस्तान वर्ष 2016 में चाबहार बंदरगाह और विकास के त्रिपक्षीय समझौता किया था, तो ये वर्ष भी आप लोग से पूछ सकता है। साथ ही अक्टूबर 2017 में भारत ने चाबहार बंदरगाह के माध्यम से अफगानिस्तान में गेहूं की पहली खेप भेजी थी इसी पोर्ट को उपयोग करते हुए। तो यह भी आप लोग को प्रश्न एग्ज़ाम में पूछ चुका है, तो आने वाले एग्ज़ाम में भी पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा किस वर्ष। साथ ही चाबहार बंदरगाह क्या है इसके संदर्भ में हम लोग देख लेते हैं। चाबहार जो चाबहार बंदरगाह है ओमान की खाड़ी में स्थित है। ओमान देश यहाँ है, इस खाड़ी का देश में खाड़ी में स्थित है यह पोर्ट। तो यह प्रश्न पहले तो ये पूछता है, यह पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट, देखिए ग्वादर पोर्ट यहाँ है, यहाँ से बहत्तर किलोमीटर की इसकी दूरी है, जो स्ट्रेटजिक रूप से भी बहुत महत्वपूर्ण है, जिसे चीन विकसित कर रहा है और वहाँ पर अपने गतिविधि को डेवलप कर रहा है। तो भारत भी इसके पैरेलल ग्वादर को डेवलप कर रहा है। नेक्स्ट है, यह एकमात्र ईरानी बंदरगाह है। तो यह प्रश्न आपसे पूछ सकता है, एकमात्र ईरानी बंदरगाह जो हिंद महासागर तक सीधी पहुंच को स्थापित करता है। ये देखिए यहाँ हिंद महासागर है, नीचे यहाँ अरब सागर है, हालांकि हिंद महासागर नीचे आता है। तो अमुक जो अमुक रूप से यह देखने को मिलता है तो बंदर चाबहार बंदरगाह ही हिंद महासागर में एक सीधी कनेक्टिविटी को डेवलप करता है। बंदरगाह में दो अलग अलग बंदरगाह शामिल है, सब जैसे शाहिद बेहस्ती और शाहिद कलंतरी। तो दो शाहिद यहाँ पर दो पोर्ट इसके बनाए गए हैं। तो इससे संबंधित आप लोग को ध्यान रखना है इसके सब पार्ट के रूप में। तो यहाँ से प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है। मैप से आप चाहे इस डायग्राम से समझ सकते हैं मैप से कि चाबहार की स्थिति क्या है, भारत किस स्ट्रेटजी की बात कर रहा है। साथ ही देखिए यहाँ पर मंत्री सम्मेलन में सभी लोगों का प्रतिनिधित्व यहाँ देखने को मिल सकता है। तो इससे रिलेटेड जो भी चीज़ें आप लोग कवर कर सकते हैं। पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम से आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिए ताकि आप लोग और भी चीज़ों को वहाँ चीज़ों को वहाँ से प्राप्त कर सके। साथ ही साथ वहाँ पर बहुत से क्विज चलाए जाते हैं, तो क्विज़ में ज़रूर भाग लीजिए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, पांचवा नंबर प्रश्न हम लोग देखते हैं। ऑप्शन आप लोग बता सकते हैं क्या इसका आंसर होगा। ऑप्शन हम लोग चलिए देख लेते हैं। नशीले पदार्थों की तस्करी और राष्ट्रीय सुरक्षा पर सम्मेलन का उद्घाटन निम्नलिखित में से किनके द्वारा किया गया। हाल ही में एक सम्मेलन का आयोजित किया गया नशीले पदार्थ जो नारकोटिक्स है उससे संबंधित, उसके तस्करी और राष्ट्रीय सुरक्षा पर से संबंधित सम्मेलन, तो उसके लिए कौन किए थे? तो ऑप्शन ए द्रौपदी मुर्मू जो हाल ही में हमारे राष्ट्रपति बने हैं, एम वेंकैया नायडू जो उपराष्ट्रपति, अमित शाह गृह मंत्री और उपरोक्त में से सभी, या सभी लोगों ने इस, इसका उद्घाटन किया है या कोई एक। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर ऑप्शन सी होगा, अमित शाह के द्वारा किया गया है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? Option C. एक्सप्लेनेशन के तौर पर देखते हैं हम लोग क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण यह, यह भी है, क्वेश्चन देखने को मिल सकता है क्योंकि नारकोटिक्स हमेशा चर्चा में रहता है, इससे संबंधित आप लोग को प्रश्न देखने को मिल सकता है। तो पहले तो 30 जुलाई 2022 को यह सम्मेलन किया गया था, जो नशीले पदार्थों तस्करी को राष्ट्रीय सुरक्षा का सम्मेलन उद्घाटन किया गया। इस सम्मेलन के द्वारा narcotics control bureau NCB Delhi, Kolkata, Chennai में लगभग तीस हज़ार किलोग्राम के अधिक नशीली दवाओं को जलाया गया और उसका निपटान किया गया। इस सम्मेलन के उद्घाटन उपरांत यह कार्य किया गया। नशीली दवाओं के लिए निपटान अभियान यह चलाया है, जिसमें एनसीबी ने 1 जून 2022 को ड्रग डिस्पोजल कैंपेन शुरुआत किया थी। ये भी आप लोगों को प्रारंभिक परीक्षा या पीटी में प्रश्न यह पूछ सकता है, कब एनसीबी द्वारा डिस्पोजल कैंपेन चलाया गया था, ड्रग डिस्पोजल कैंपेन अर्थात नष्ट किया गया, तो 1 जून 2022 को, तो ध्यान रखिएगा यह प्रश्न पूछ सकता है। नेक्स्ट है 29 जुलाई तक 11 राज्यों में लगभग इक्यावन हज़ार दो सौ सत्रह किलोग्राम से अधिक नशीले पदार्थों का निपटारा किया गया। तो ये सब आंकड़े हैं, जरूर पूछा जा सकता है। एनसीबी के आज़ादी के अमृत अवसर के, अमृत महोत्सव के समारोह का एक भाग के रूप में यह नशीली दवाओं का निपटान संकल्प लिया। लगभग पचहत्तर हज़ार किलोग्राम की नशीली दवाओं का यह निपटान करेगा। यह संकल्प के साथ यह प्रश्न आपको भी पूछा जा सकता है कि अमृत उत्सव के महोत्सव के उपलक्ष्य में, समारोह के उपलक्ष्य में एनसीबी कितने किलोग्राम नशीली दवाओं का निपटाने का संकल्प लिया है। तो ये सब आंकड़े ध्यान रखिएगा, प्रश्न में पूछा जा सकता है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो जो हमेशा चर्चा में रहता है, एनसीबी, तो क्या है, उसकी स्थापना कब हुई है? 1986 में इसकी स्थापना हुई है। यह एनसीबी एक भारतीय केंद्रीय कानून प्रवर्तन और खुफिया एजेंसी है। यह कार्य इस रूप से भी करती है, यह गृह मंत्रालय के तहत कार्य करती है। Narcotics drugs psychotropic substance act जो है के प्रावधानों के अनुसार यह मादक पदार्थों की तस्करी के साथ साथ अवैध पदार्थों के उपयोग के निपटान के लिए मदद करती है। इस प्रकार से एक्ट के तहत यह काम करती है। इस एक्ट को याद रखिएगा नाम। फिर इसके अभी वर्तमान में महानिदेशक कौन है? सत्यनारायण प्रधान, जो आईपीएस है, झारखंड बैच के हैं, कैडर के हैं, 1988 बैच के ये हैं। तो ये आप लोग को ध्यान रखना है, इसके महानिदेशक कौन है? सत्यनारायण प्रधान। इससे पूर्व कौन थे आप लोग जरूर देख लीजिएगा और उसे जरूर कवर कीजिएगा, प्रश्न आपको वहाँ से भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट प्रश्न है, यह भी आप लोगों को बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न इस साल देखने को मिल सकता है एग्जाम में। हालांकि जब ऑपरेशन आहट शुरू किया गया था प्रश्न पूछा गया था, पर इसके तहत कौन चलाया जाता है और भी एग्जाम में, आने वाले एग्जाम में पूछ सकता है, क्योंकि यह महत्वपूर्ण प्रोग्राम था। आगे बढ़ने से पहले आप लोग ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर करते रहिए यूट्यूब चैनल को, ताकि और भी हम इम्प्रूवमेंट के साथ आगे बढ़ते रहें। चलिए ऑप्शन देख लेते हैं, आप लोग आंसर देने का प्रयास कीजिए। केंद्रीय पुलिस बल के द्वारा, रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ के द्वारा, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी के द्वारा, या उपरोक्त में से कोई नहीं। ऑपरेशन आहट किसके द्वारा कराया गया था? ऑपरेशन आहट ऑप्शन बी रेलवे पुलिस बल के द्वारा चलाया गया एक महत्वपूर्ण ऑपरेशन था, जिसके तहत जो मानव तस्करी को रोकना था महत्वपूर्ण। इस प्रकार से देखिए कार्य भी करते हैं। जीवन बचाओ जो अभियान, बचपन बचाओ अभियान है, जिनको नोबेल पुरस्कार दिया गया है, कैलाश सत्यार्थी, उनका भी इससे संबंध है। इस इस प्रकार के जो इस प्रकार के जो तस्करी होता है, मानव तस्करी, उनको रोकने रोकते हैं। उनकी एन जी ओ रूप से बाल मजदूरों से संबंधित काम करते हैं, जिसमें माल बाल मजदूर किस रूप से ट्रैप किए जाते हैं, तो उसके सारे इसी से रिलेटेड रहते हैं। तो आप लोग को ध्यान रखना है, तो उनसे भी रिलेटेड प्रश्न आपसे पूछ सकता है। तो आप लोग को ध्यान रखना है, सबसे पहले ये कब चलाया गया? जुलाई 2022 के दौरान महीने भर देशव्यापी अभियान के तहत आरपीएफ ऑपरेशन आहट के तहत लगभग एक सौ इक्यावन नाबालिग लड़कों, बत्तीस नाबालिग लड़कियां, लगभग एक सौ तिरासी नाबालिगों को और तीन महिलाओं को मानव तस्कर के चुंगल से छुड़ाया। सैंतालीस मानव तस्कर धरे गए। यह पीआईबी में आंकड़ा दिया गया था, इसलिए मैंने इसे पुट कर दिया है। इससे रिलेटेड हो सकता है प्रश्न पूछ सकते हैं। नेक्स्ट, विगत पाँच वर्षों में अर्थात दो सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस और इक्कीस के दौरान आरपीएफ ने लगभग इक्कीस सौ अठहत्तर लोगों को तस्करों के चुंगल से छुड़ाया। इसके साथ ही लगभग पैंसठ हज़ार से अधिक बच्चों को और महिलाओं और पुरुषों को बचाया, जिन्हें सुरक्षा दी है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है मानव तस्करी को रोकने के लिए ऑपरेशन आहट। तो इससे रिलेटेड आप लोगों को प्रश्न पूछ सकता है। ह्यूमन ट्रैफिकिंग क्या है इंडिया में, आप लोग इससे रिलेटेड आप लोग देख लीजिएगा। जब पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर सेंड किया जाता है वहाँ देखिए। छिहत्तर परसेंट स्टेटस जो है ट्रैफिकिंग का वो गर्ल होती है, उससे वुमेन गर्ल जिसे मिसयूज़ किया जाता है, इससे संबंधित। तो इससे संबंधित आप लोगों को बहुत से वर्ल्ड में क्या है ह्यूमन ट्रैफिकिंग का स्थिति, तो ये भी आप लोग देख सकते हैं। जैसे बत्तीस billion industry world world wide human trafficking में जाता है लगभग इससे संबंधित। और जैसे है ट्वेंटी परसेंट जो कुल जो होता है वो ट्रैफिकिंग होता है लेबर इंडस्ट्री के लिए, बाकी सब होते सेक्स वर्कर या सेक्स इंडस्ट्रीज बहुत से हैं, उसके लिए एटी परसेंट मानव तस्करी होता है। तो इससे रिलेटेड बहुत सा डाटा आप लोग के यहाँ कवर हो जाएगा, तो ज़रूर आप लोग देख लीजिएगा इंडिया में किस रूप से है, वर्ल्ड में कैसे है, किन किन देशों में मानव इस प्रकार की घटनाएं ज़्यादा होती है। यह बहुत ही ऑथेंटिक डाटा है, तो ज़रूर इसे आप लोग कवर कीजिएगा। हम लोग नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं ताकि वीडियो लंबा ना हो जाए। पीडीएफ आप लोगों को प्राप्त होता है, पीडीएफ में बहुत से अतिरिक्त जानकारी होती है, उसे ज़रूर आप लोग टेलीग्राम में ज्वाइन करके, और लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स दोनों जगह रहता है, आप लोग ज्वाइन करके कवर प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, सातवां नंबर प्रश्न क्या है। सातवां नंबर प्रश्न है, चौथे O N G C para games 2022 का उद्घाटन निम्नलिखित में से किनके द्वारा किया गया है? Fourth O N G C para games 2022 Narendra Modi के द्वारा, एम वेंकैया नायडू, स्मृति ईरानी या हरदीप सिंह पुरी। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर होगा, हरदीप सिंह पुरी इसके इनके द्वारा उद्घाटन किया गया, क्योंकि ये पेट्रो क्योंकि आपको इससे संबंधित आपको केंद्रीय पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, आसवन और शहरी कार्य मंत्री हैं ये, इसलिए इनके द्वारा उद्घाटन किया गया है। ध्यान रखिएगा कौन मंत्री है, केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस तथा आसवन और शहरी अर्थात शहरी जो आवासीय और शहरी कार्य मंत्री हैं उनके द्वारा यह किया गया। नई दिल्ली में किया गया, ध्यान रखिएगा, यहाँ से भी प्रश्न पूछ सकता है कहाँ किया गया। त्यागराज स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में किया गया। यह भी आप लोग को प्रारंभिक परीक्षा या पीटी में प्रश्न पूछ सकता है। चौथे ओएनजीसी खेल का उद्घाटन पैरा अर्थात जो विकलांग है, दिव्यांग है, उनका यह ओलंपिक हो, यह खेल होगा ओएनजीसी के रूप में। एक सेकेंड, ओके, चलिए इसके बाद आठ केंद्रीय तेल और गैस सार्वजनिक उद्यम जो है उनके कर्मचारी कुल इसमें दो सौ पचहत्तर दिव्यांग व्यक्ति इसमें शामिल होंगे और दो चार दो से लेकर चार अगस्त तक यह आयोजन इसका होगा, तो ध्यान रखिएगा अभी चार अगस्त तक यह न्यूज़ में रहेगा, इससे रिलेटेड आपको भी प्रश्न देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं आठवां नंबर प्रश्न पर। यह भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, इनकी हाल ही में जयंती मनाई गई है और आप लोगों को इससे प्रश्न इस बार देखने को मिल सकता है। इनसे रिलेटेड आप लोगों को एक प्रश्न हिस्ट्री के पार्ट में ज़रूर देखने को मिल सकता है। तो पिंगली वेंकैया की जयंती कब मनाई जाती है? एक अगस्त को, दो अगस्त को, तीन अगस्त को, चार अगस्त को। तो यह दो अगस्त को ऑप्शन बी को मनाया जाता है। इनकी जयंती से लेकर अर्थात दो से लेकर पंद्रह अगस्त तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा यह अपील सभी देशवासियों के द्वारा किया गया है कि अपने जो भी सोशल मीडिया अकाउंट है वहाँ पर तिरंगा को की वॉलपेपर के रूप में उपयोग करना, ताकि लोग जागरूक हो और जो स्वर्णिम इतिहास में हम लोग जा रहे हैं पचहत्तरवें साल में उसकी उसको बेहतर तरीके से सेलिब्रेट कर सके और विश्व में एक अलग हम लोग छाप राष्ट्रवाद के संदर्भ में दिखा सकें। इसलिए बहुत ही महत्वपूर्ण है यह, आप लोग को प्रश्न यहाँ देखने को मिल सकता है। देखिए पहले इनके द्वारा झंडा ऐसा दिया गया था, तीन पट्टी था, हालांकि दो ही पट्टी पहले था, पर गांधी जी के द्वारा कहने पर एक बीच में ये पट्टी दिया गया। पहले ऊपर पट्टी था वाइट कलर का, उसके बाद बीच में कर दिया गया। तो ध्यान रखिएगा, ये इससे भी प्रश्न आपको पूछ सकता है। 2009 में इनसे रिलेटेड पाँच सौ पचास पैसे का, पचास पैसे का एक डाक टिकट जारी किया गया था, तो आप लोगों को यहाँ से प्रश्न पूछ सकता है, तो ध्यान रखिएगा। तो ये रिलेटेड आप लोगों को, सॉरी पचास पैसे में पाँच रुपये का होगा, पाँच रुपये का यह टिकट था, सॉरी मुझसे टंग स्लिप हो गया। ये पाँच रुपये का टिकट था, 2009 में यह जारी किया गया था। और इनका जन्म कब हुआ था? 2 अगस्त उन्नीस अठारह सौ छिहत्तर में मछलीपट्टनम अर्थात आंध्र प्रदेश, वर्तमान आंध्र प्रदेश में। और मृत्यु कब हुई थी? 4 जुलाई उन्नीस सौ तिरसठ में, लगभग छियासी वर्ष की आयु में हो गया था। और वर्ष 1921, देखिए उन्नीस सौ कहीं कहीं डाटा मिलेगा 1919, तो 1916 से लेकर 1921 तक इन्होंने अध्ययन किया विभिन्न देशों के झंडों का। उसके बाद 1921 में राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक में महात्मा गांधी ने वेंकैया जो वेंकैया थे, पिंगली वेंकैया द्वारा तैयार किए गए एक झंडे को स्वीकृति देते हैं और वहीं से यह अपनाया जाता है। इस झंडे में लाल और हरे रंग की पट्टी थी और इसके बीचों बीच चरखा बना हुआ था, तो ध्यान रखिएगा। तथा पुनः महात्मा गांधी के सुझाव पर सफ़ेद ध्वज में सफ़ेद रंग को शामिल किया गया और बीच में आपको यह ध्वज जो, जो चरखा है गांधी जी का उसे संबोधित किया, शामिल किया गया था। वर्तमान में नोट याद रखिएगा, राष्ट्रीय ध्वज जो वर्तमान स्वरूप है उसे 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को आयोजित भारतीय संविधान सभा की बैठक के दौरान अपनाया गया था। तो वर्तमान स्वरूप कब अपनाया गया? तो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। तो आपको यह भी प्रश्न के रूप में पूछा जा सकता है, तो ये सबको कवर करते हुए आगे बढ़ना है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न यह भी है, आपको प्रश्न आने वाले एग्जाम में जब तक 24 तक करंट होगा तब तक यह पूछा जा सकता है, तो इसलिए ध्यान रखिएगा। गेम्स वाइड ओपन, निम्नलिखित में किस खेल के आयोजन का आधिकारिक नारा चुना गया है? तो game wide open has been chooses official song which of the following sporting event. तो राष्ट्रमंडल खेल 2022, ONGC para games 2022, विश्व कुश्ती प्रतियोगिता 2023 और पेरिस ओलंपिक 2024। तो आप लोग आंसर देने से पहले लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए यूट्यूब चैनल को, ताकि और भी हम लोग इम्प्रूव हो सके। इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर पेरिस ओलंपिक 2024 का आधिकारिक जो नारा है उसे या गेम्स वाइड ओपन उसको शामिल किया गया, इसे चुना गया है। तो इससे रिलेटेड आप लोगों को दो चार चीज़ें याद रखनी है, जैसे सबसे पहले तो 2024 का कहाँ हो रहा? पेरिस में होगा। पेरिस ओलंपिक आधिकारिक नारे के रूप में गेम्स वाइड ओपन का अनावरण किया है। इस नारे का वीडियो के साथ जारी किया है, जिसमें ओलंपिक और पैरा ओलंपिक का वादा तेज, उच्च और मजबूत होगा। यह तीन शब्द जोड़ा गया है, तीन शब्द को याद रखिएगा। साथ ही साथ अधिक समावेशी, अधिक भाई और अधिक सुंदर शामिल किया गया है। इस प्रकार से आप लोगों को प्रश्न पूछ सकता है। लास्ट में आप लोगों को ओलंपिक समिति के संदर्भ में भी याद रखना, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति, इसका मुख्यालय मुख्यालय कहाँ है? लाजेन, स्विट्जरलैंड में। और अध्यक्ष को में थॉमस बाक, और इस, इसकी स्थापना तेईस जून अठारह सौ चौरानवे पेरिस फ्रांस में किया गया था। तो इस साल देखिए इसका स्वर्णिम युग भी है, जब इसका 1924 में जब लास्ट ये हुआ था, उसके बाद इसके इसके बाद इसके सौ वर्षों का उपरांत भी मनाया जाएगा, सौ वर्षीय ओलंपिक अभियान के रूप में भी। तो ये सब बहुत से भी डायग्राम आने वाले हैं इससे रिलेटेड, तो जब भी आएगा कवर होगा, उसे किया जाएगा करंट में। नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं दसवें नंबर प्रश्न पर। आप लोग चैनल, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कमेंट जरूर करते रहिए, ताकि आप इम्प्रूवमेंट के साथ काम कर सके, हम भी काम कर सके, बेहतर तरीके से बढ़ें आगे। साथ में ऐप आप लोग ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा, Website visit कीजिए W W dot Yukti I S dot in. आप लोग दोनों जगह Yukti IAS के प्लेटफॉर्म पर जो टेस्ट अवेलेबल है, बहुत से टेस्ट आप लोगों को फ्री वहाँ पर अवेलेबल कराएगा। लगभग पचास टेस्ट आप लोगों को सीरीज ऐसे हैं जो फ्री हैं, और पचास पचास टेस्ट टेस्ट का सेट सीरीज़, ना कि टेस्ट केवल टेस्ट सेट ये है जो फ्री आप लोग को वहाँ मिल जाएगा। बहुत से पेड सीरीज़ है, आप लोग ज़रूर वहाँ जाके विजिट कर सकते हैं, देख सकते हैं। लास्ट प्रश्न आज का है, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू निम्नलिखित में किस राज्य के पुलिस प्रतिष्ठित राष्ट्र राष्ट्रपति निशान प्रेसिडेंस कलर्स प्रदान किया है? तो ये option Bihar, option B Uttar Pradesh, option C Tamil Nadu, option D Telangana. तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर ऑप्शन सी तेलंगाना, तमिलनाडु। तमिलनाडु को हाल ही में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने प्रेसिडेंशियल अवार्ड दिया है, तो प्रेसिडेंशियल कलर्स कलर्स से नवाजा है। इसका अर्थ यह होता है क्या जब कोई पुलिस से लगातार 25 वर्षों तक असाधारण सेवा के सम्मान में किसी भी सैन्य राज्य पुलिस को दिया जाना यह सर्वोच्च सम्मान है, तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इससे रिलेटेड आप लोगों को प्रश्न देखने को मिल सकता है, तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। यह किसे दिया गया? जो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन, उनको यह राष्ट्रपति निशान सौंपा गया। देखिए वेंकैया नायडू यहाँ है, स्टालिन यहाँ है, बगल में दोनों वाइट कलर के ड्रेस पहने हुए हैं।
और देखिए, यह निशान 25 वर्षों के असाधारण सेवा का सम्मान किसी सैन्य या राज्य पुलिस को दिया जाना सर्वोच्च सम्मान है, तो इससे रिलेटेड है। तमिलनाडु के राज्यपाल को आप लोग को याद रखना रविंदर नारायण या नारायणा रवि आप लोग कहीं देखने को मिल सकता है, आर एन रवि। तो इससे आप लोग को करंट भी कवर हो जाना चाहिए। ये सब प्रश्न राज्यपाल के संदर्भ में पूछा जा सकता है, जिससे जो स्टेट हमेशा चर्चा में रहता है, जहाँ पर राज्यपाल की नियुक्ति पदनियुक्ति होती है, पुनः नियुक्ति होती है या अतिरिक्त कार्यभार दिया जाता है, तो वहाँ से रिलेटेड आप लोग को प्रारंभिक परीक्षा में पीटी में प्रश्न देखने को मिल सकता है। तो इस सब न्यूज़ को भी कवर करते रहिए। फिर इस पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए आप लोग जरूर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिएगा, या टेलीग्राम चैनल इस बार कोड को स्कैन कीजिएगा, डायरेक्ट आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से ऐड हो जाइएगा, ज्वाइन हो जाइएगा। कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस क्लिक एक गूगल स्कैनर होता है, वहाँ से स्कैन कीजिएगा। और साथ ही में विजिट कीजिए W W dot Yukti I S dot in और हमारे जो Yukti IAS का जो ऑफिशियल वेबसाइट है, ज़रूर जाकर वहाँ विजिट करके देखिए आप लोगों के लिए क्या है। ऐप ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा ताकि और भी चीज़ें आप लोग देखने और समझने को मिल सके। साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इसके लिए आपको लिंक यहाँ भी दिया हुआ है, तो आप लोग जैसा सुविधा हो। और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और thanks for watching. Yukti IAS को देखने के लिए, समझने के लिए, अंत तक बने रहने के लिए। फिर हम जल्द आप लोगों के लिए नेक्स्ट वीडियो लेकर आएंगे। धन्यवाद, जय हिंद।